हे गाइस, स्वागत है आप सबका फिर से हमारे चैनल पे। I hope कि आप सब अच्छे से होंगे। सो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं कि कोविड नाइन्टीन का जो सर्टिफिकेट है उसको किस प्रकार से हम अपने मोबाइल फ़ोन से डाउनलोड कर सकते हैं। जी दोस्तों, आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही इसका सर्टिफिकेट है उसको डाउनलोड कर सकते हैं, चाहे आपने एक डोज लिया हो या फिर दो डोज लिया हो या फिर बूस्टर डोज भी आपने लगवाया होगा, फिर भी आप आसानी के साथ अपना कोविड नाइन्टीन का जो फाइनल सर्टिफिकेट है उसको डाउनलोड करके उसका पीडीएफ अपने मोबाइल फ़ोन में रख सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप इस सर्टिफिकेट को डाउनलोड करने का कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाले हैं। सो गाइज, उसके लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन में क्रोम का ब्राउजर ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद आपको सर्च करना है cowin. जैसा कि आपको दिख रहा होगा इस चीज़ को सर्च कर देंगे। सर्च करने के बाद आपके सामने cowin का एक फर्स्ट में ही वेबसाइट ओपन होकर चला आएगा। तो आपको जस्ट इस वाले ऑप्शन पे ही क्लिक कर देना, फर्स्ट वाले ऑप्शन पे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो रीडायरेक्ट आप इस पेज पे इंटर हो जाएंगे, या फिर आपको इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, तो आप डायरेक्टली वहां से जाके यहाँ आ सकते हैं। यहाँ आने के बाद गाइज आपको कुछ इस प्रकार का होम पेज का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको एक रजिस्टर एंड साइन इन का ऑप्शन दिख रहा होगा गाइस, आपको जस्ट इस वाले ऑप्शन पे ही क्लिक कर देना है, रजिस्टर एंड साइन इन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे नेक्स्ट पेज ओपन होकर चला आया। तो यहाँ पे देख सकते हैं गाइस रजिस्टर और sign in in for vaccination. तो गाइस यहाँ पे आपको इंटर मोबाइल नंबर करने को कह रहा है, तो आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर इंटर कर लेना है। गाइस कभी कभी क्या होता है कि एक मोबाइल नंबर से बहुत से लोगों ने अपना वैक्सीन लिया हुआ है, तो उस नंबर को ही आपको इंटर कर लेना है। जैसे आपके घर का मोबाइल हो सकता है, आपके फादर्स का हो सकता है, आपके भाई का हो सकता है। तो चलिए हम अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे इंटर कर लेते हैं। मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद आपको यहाँ पे एक गेट ओटीपी का ऑप्शन दिख रहा होगा गाइस, तो आपको जस्ट इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। तो गाइस हमारा ओटीपी आ चुका है, हमने ओटीपी इंटर भी कर लिया। उसके बाद गाइस आपको यहाँ वेरीफाई एंड प्रोसीड का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको जस्ट इस वाले ऑप्शन पे ही क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कि पेज लोडिंग ले रहा है और फाइनली हमारा, तो गाइस देख सकते हैं कि हमारे नंबर से इस नाम से भी वैक्सीन लिया है और यहाँ पे देख सकते हैं तीन लोगों का नाम यहाँ भी आपको दिख रहा होगा। तो टोटल हमारे नंबर से चार लोगों ने वैक्सीन लिया हुआ है। तो चलिए हम अपना वाला डाउनलोड करते हैं। तो हमको जस्ट इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको शो कर जाएगा कि आपने फर्स्ट डोज सेकेंड डोज लिया है या फिर आपने प्रिकॉशन डोज लिया है या नहीं लिया है, वो यहाँ पे आपको शो कर जाएगा। सर्टिफिकेट डाउनलोड करने के लिए गाइस आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलता है कि सर्टिफिकेट का, सर्टिफिकेट वाले ऑप्शन पे ही क्लिक करना है। तो जैसे हम इस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको फिर से दो ऑप्शन देखने को मिल जाता है, download and save to DigiLocker. तो हमारे में डिजी लॉकर बना हुआ है इसलिए डिजी लॉकर का ऑप्शन आ रहा है, नहीं तो आपका नहीं आएगा। आपको केवल ये वाला डाउनलोड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जस्ट आपको डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, डाउनलोड पे हम क्लिक कर देंगे। जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे तो हमारा सर्टिफिकेट फाइनली डाउनलोड हो चुका है। तो चलिए हम आपको ओपन करके दिखाते हैं। तो हम जस्ट इस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे पीडीएफ फॉर्मेट में हमारा जो कोविड नाइन्टीन का फाइनल सर्टिफिकेट है वो कुछ इस प्रकार से डाउनलोड होकर आ गया है। एंड इसको आप सेव भी कर सकते हैं या फिर आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। सो गाइस इस प्रकार से आप अपना कोविड नाइन्टीन का vaccine certificate download कर सकते हैं आसानी के साथ अपने मोबाइल फ़ोन से।
I hope कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इसी तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल वाले आइकन को हिट कर दें। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए बेस्ट ऑफ लक फ्रेंड।